हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? Everything is fine. Welcome to dronetech doctor once again. तो काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस मेरे पास आ रहे हैं, नई drone regulations लागू हो चुकी हैं और काफ़ी काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन और काफ़ी ज़्यादा you know डर और सब कुछ बैठ गया काफ़ी लोगों के मन में। तो एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा मेरे पास आ रहा था कि वो लोग कह रहे हैं कि dronetechdoctor साहब, डॉक्टर अंशु जी, आप ये बताएं कि हमने कैसे तैसे करके फुटेज ले ली, वीडियो फुटेज drone से ले ली, कोई भी वेडिंग शूट थी हमने drone से कर ली, या कहीं हम कैंपिंग पे गए थे हमने वीडियो फुटेज वहाँ बहुत अच्छे drone शॉट्स ले लिए। अब हम अपने व्लॉग में या अपने वीडियो में जो भी हमने बनाया उसमें वो drone शॉट्स डाल सकते हैं या नहीं। तो क्या किया जाए उन वीडियो फुटेज का जो आपके पास ऑलरेडी आपने रिकॉर्ड कर ली है, तो उसके ऊपर लॉस के हिसाब से क्या चीज़ है और उसको कैसे डालना है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, ये इन सबको मैं आज क्लियर करने वाला हूँ, क्योंकि इस इस टॉपिक पे भी काफ़ी क्वेश्चंस और ईमेल्स मेरे पास आ रहे थे। तो बने रहे इस वीडियो के साथ, और बाकी आपका कोई भी क्वेश्चन कंफ्यूजन है, काफ़ी ज़्यादा मुझे मालूम है, तो कमेंट बॉक्स में लिखते जाएं तो मैं कवर करता जाऊंगा, ठीक है, वन बाय वन। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि drone footage अगर आपने ले ली है कैसे तैसे करके, इसमें अब वो सवाल नहीं है लेनी है नहीं है, इसमें सिर्फ हम ये पूछ रहे हैं कि हमारे हमने सेफली फुटेज ले ली, अब हम उसको क्या यूट्यूब पे या कहीं और अपलोड कर सकते हैं या नहीं। तो देखिए, सबसे पहले डिपेंड करता है फुटेज है क्या। अगर आपने एक, कई सिनेरियोज हैं, सपोज आप एक व्लॉगर हैं या आप एक कैजुअल हैं, आपने अपनी फैमिली को आप लेके गए कहीं बाहर कैंपिंग करी, या आप एज ए फ्रेंड्स कैंपिंग करने कहीं गए, वहाँ पर आपने drone footage लिया, बहुत बढ़िया। आ, अब आपका कोई वहाँ पर आपने कोई किसी की प्राइवेसी को भंग नहीं किया, बस नेचर को लिया, अपने आप को शूट किया, वैसी फुटेज है। तो इस फुटेज में ना तो किसी की प्राइवेसी को भंग किया गया, ना कोई पब्लिक प्लेस पे आपने drone उड़ाया। एक बहुत अच्छी अच्छी सीनरी सीनरी ब्यूटी आई, वो आपने कैप्चर करी और अपने व्लॉग को उसमें दिखाया। तो ऐसी फुटेज को अगर आप अपलोड करते हैं, नो प्रॉब्लम, आप कर सकते हैं, उसका कोई कुछ नहीं है, कोई इशू नहीं है, बे, बेधड़क करें, ठीक है। नंबर टू, अगर आपने कुछ ऐसी फुटेज पब्लिक प्लेस पे ले ली है, अब पब्लिक प्लेस पे फुटेज ली गई है और वहां पर वो ऐसा एरिया है जो कि हो सकता है पुलिस स्टेशन के पास हो या किसी सेंसिटिव एरिया के पास हो, वहाँ पर आपने चुपचाप किसी तरह से जुगाड़ लगा के फुटेज तो ले ली, अब आप अगर उसको अपलोड करेंगे तो उसमें प्रॉब्लम आ सकती है, क्योंकि आपको मालूम नहीं था कि वहाँ पर कोई सेंसिटिव एरिया था और आपने फुटेज ले ली और वो किसी ने पिन पॉइंट कर लिया, तो ऐसी फुटेज मत अपलोड करें। तो नंबर टू हो गया। नंबर थ्री, आपने कैजुअली फुटेज ली, और उसमें कई मकान, जैसे आप घर पे ही आपने उड़ा दिया छत पे, तो वहाँ पर कई मकान कवर हो गए उसमें, और उस, उस मकान के अंदर छत के ऊपर कोई किसी की प्राइवेसी भी कोई होता है, कुछ कुछ कर रहा होता है, कोई कुछ कर रहा होता है, तो drone footage से सब दिख जाता है। और वो चीज़ अगर आपने अपलोड कर दी और उस धमकाने बंदे को जिसकी आपने प्राइवेसी को भंग किया, इंटेंशनली नहीं किया, गलती से हो गया, और वो फुटेज उसने देख ली और वो अगर पुलिस के पास चला गया, तब प्रॉब्लम आ सकती है, क्योंकि आपने उसके प्राइवेट मोमेंट्स को पब्लिक कर दिया, उसकी परमिशन के बगैर उसकी प्रॉपर्टी पे drone उड़ाया। तो ये सारे तामझाम कब एप्लीकेबल होंगे? जब वो इंसान चुगली लगाएगा, कंप्लेंट करेगा आपकी। इन केस कोई प्रॉब्लम नहीं करता है, कोई आपको नहीं पूछता है उस फुटेज के बारे में, तो कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ये एक था एक वीडियो जहाँ जहाँ पर आपको फुटेज की, आप शादी वाले फुटेज की बात करते हैं, जो कि काफ़ी वेडिंग फोटोग्राफर्स, वीडियोग्राफर्स आजकल drone यूज़ करते हैं एंड उसकी फुटेज फिर अपलोड भी कई बार करते हैं। तो उसमें भी यही है कि अगर आपने किसी की प्राइवेसी को भंग नहीं किया है तो नो इश्यूज, आप लगा सकते हैं। परमिशन आपने जिसकी लेनी है फुटेज, दूल्हा दुल्हन की ली है तो उसकी परमिशन आपके पास है, तो नो इश्यूज एट ऑल। तो ये था आज का वीडियो, होप आपको पसंद आया होगा। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और आपका कोई भी क्वेश्चन है, डिटेल वीडियो भी drone रेगुलेशन के ऊपर मेरे को मालूम है काफ़ी काफ़ी क्वेश्चन आ रहे हैं, तो सब पे मैं बनाऊंगा। Thank you.